हलो और वेलकम टू जीनियस इंडियन चानूनी अधिकार और विशेश अधिकार प्रदान करता है जो हम सब इंसानों को प्राप्त हैं तो इसके हिसाब से यदि कोई सरकार किसी नदी को Environmental Personhood का Status प्रदान करती है तो उसके बाद यदि कोई भी Polluter उस नदी को प्रदुशित करता है या कोई ऐसी जा सकता है जैसा के उसके द्वारा किसी अन्यव्यक्ति पर प्रान घहा तक हमला करने के बाद चलाया जाता जैसा के आप समझ सकते हैं कि ये काफी अजीब सा कॉंसेप्ट है और आपके दिमाग में ये सवाल भी उठ सकता है कि आखिर इस तरह के कॉंसेप्ट की जरूरत क्या है और उसका जवाब ये है कि आज पूरी मानुविय सभ्यता उस छोर पर खड़ी है जहां हमारे लिए अपने पर्यावरान की रक्षा करना बहुत जरूरी हो गया है ग्लोबल वार्मिंग और क्लाइमिट चेंज का खत्रा हमारे सर पर मन रहा है और उस खत्रे से बचने का सबसे आसान तरीका है कि हम अपने नदियों और समुद्रों और एको सिस्टम्स की रक्षा हर तरह से करें और ये देखा गया है कि कई बार हमारे एक्जिस्टिंग लीगल फ्रेमवर्क्स में हमारे मौजूदा कानूनी धाचे में पॉल्यूटर्स को सजा देने के कोई विशेश प्रावधान नहीं है और इसकी वजह से कई बार बहुत बड़े पॉल्यूटर्स भी बहुत छोटी सी पेनल्टी भर कर छूट जाते हैं नेचुरल एंटिटीज को एन्वारेंटमेंटल परसन हुड परदान करने का मुद्धा सबसे पहले अमेरिका के प्रोफेसर क्रिस्टोफर स्टोन ने उठाया था और आज से लगभग 50 साल पहले जब उन्होंने पहले पहल इस विशय पर बात की तो उनका कहना था कि जब एक समाज प्रगती करता है तो वो अपने वीकर सेक्शन्स को धीरे धीरे नए राइट्स देता है नए अधिकार देता है आज से लगभग 300 वर्ष पहले गुलामों को खरीदा और बेचा जाता था उनके पास कोई अधिकार नहीं थे लेकिन जैसे जैसे मानविय समाज ने तरक्की की उसने गुलामों को नए अधिकार दिये और धीरे धीरे गुलामी की प्रथा को बंद कर दिया इसी तरहे आज से 100 साल पहले तक कई देशों में औरतों को इलेक्शन्स में वोट डालने के अधिकार नहीं थे फिर उन्हें भी हमारे समाज ने ये अधिकार दिया इसी तरहे आज से 20 साल पहले बच्चों को स्कूलों में ठीक से अध्यान न करने पर बेंट से मरा जाता था या मुर्गा बनाया जाता था लेकिन जैसा के आप जानते हैं आज ये सब सजाएं गैर कानूनी हैं इसी तरहे हमारे देश में भी पुराने जमाने में जाती भेद किया जाता था लेकिन अब हमारे भारतिय समाज जिसने भी ऐसे कानून बनाए हैं जिससे हर जाती और जन्जाती के लोगों को एक बराबरी की निजर से देखा जाता है। और इसलिए प्रोफेसर स्टोन का कहना है कि अगर हमने पिछले 200 वर्षों के दोरान गुलामों, औरतों और बच्चों को नए अधिकार दिये हैं, तो अब हमारा फर्ज बनता है कि हम अपने पर्यावरण को, नदियों और जंगलों और समुद्रों और एकोसिस्टम्स को भी नए विशिशा अधिकार दें, जिससे उनकी पूरी-पूरी सुरक्षा हो सके, और ये इसलिए आवश्यक है कि ये सब नैचुरल एंटिटीज हमारे जीवन के लिए बहुत जरूरी हैं, जैसा कि आप जानते ही हैं, सच हवा और पानी और पेडों के बिना हम इंसान कानूनी दर्जा दिया, बांगलादेश की सुप्रीम कोर्ट ने देश की नदियों को पॉल्यूटर्स और इल्लीगल सेंड माइनर से बचाने के लिए ये आदेश पारित किया, तब से इसकी नदियों को वे सब अधिकार प्राप्त हैं, जो किसी भी बांगलादेशी व्यक द्वारा मुकदमा चलाया जा सकता है, इन फैक्ट बांगलादेश की अदालत से बहुत पहले हमारे ही देश में उत्तराखंड राज्य के उच्चने आयले ने भी गंगा और यमना नदियों को जीवित मानव अस्तित्व का दर्जा दिया था, और फिर दस दिनों के भीतर ह उसी अदालत में गंगोत्री और यमनुत्री ग्लेशियर्स को भी एनवारेंटमेंटल परसन हुड प्रदान किया, और उसके पश्चात हाइकोर्ट ने उत्तराखंड की कई नदियों, नालों, झीलों, जर्नों, जंगलों और घास के मैधानों को भी एनवारेंटमेंटल प पहरतिय लोग इन दोनों नदियों को पवित्र मानते हैं और इन नदियों की पवित्रता को पॉल्यूटर्स से बचाने के लिए नए कानून और नए कॉंसेप्ट्स बनाना बहुत ज़रूरी है और वो इसलिए क्योंकि आज भी हमारे देश में ऐसे लाखों पॉल्यूटर्स हैं जिनकी नजरों में नदियों और जंगलों और ताजी हवा की कोई कीमत नहीं आज भी इन दोनों नदियों में प्रती दिन एक सो पचास करोड लीटर अंट्रीटेड सीवेज और पचास करोड लीटर इंडस्ट्रियल वेस्ट प्रवाहित किया जाता है और इसलिए हमार और उत्तराखंड की कोड्स अकेली नहीं हैं। इस तरह की कोशिशें अमेरिका और न्यूजिलेंड और अन्य कई देशों में भी की गई हैं। यहां यह कहना ज़रूरी है कि सिर्फ एन्वारेंटमेंटल परसन हुड इस्टेटस प्रदान कर देने से ही प्रदूशन रुकने वाला नहीं हैं। उसके लिए और भी बहुत सारी लड़ाईयां लड़नी होंगी। लेकिन इतना कहा जा सकता है कि ये एक सकारात्मक कदम है और इस से पॉलिटर्स को दोशी ठहराने में कुछ और मदद मिलेगी। जहां हम आज पेड़ों और नदियों को एक व्यक्ति के अधिकार देने की कोशिश कर रहे हैं, वहीं हमारे पूरवजों ने इन सब नेचुरल एंटिटीज को आज से हजारों वर्ष पहले अतिमानविये दरजा दिया हुआ था। हमारे पूरवज पेड़ों और नदियों और वायू को पुज्य नियमानते थे। वायू और अगनी और पेड़ों की पूजा हमारे देश में हजारों सालों से होती रही है। हमारे पूरवजों ने पेड़ों की हमेशा रक्षा की और पीपल और भरगद के पेड़ों के न नदी के उदगम स्थल पर मंदिर बनाते थे, जहां वो नदी दूसरी नदी से मिलती थी, वहां मंदिर बनाते थे, और जहां एक नदी सागर में मिलती थी, वहां मंदिर बनाते थे. इसी तरह पेड़ों को इतना पवित्र माना जाता था कि एक पेड़ की उपस्तिती में किया गया गंदर्व विवाह समाज के द्वारा सुईकारा जाता था, एक्सेप्ट किया जाता था इन सब बातों से साफ है कि हमारे पूर्वजों ने हमेशा पर्यावरान की रक्षा की और इसी लिए हम आज तक जीवित हैं और इसी लिए ये हमारा कर्तव्य बनता है कि हम भी पर्यावरण की रक्षा करें, क्योंकि स्वस्थ पेड़ और नदियां और एकोसिस्टम्स हमारे आने वाली जनरिशन की पहली जरूरत होंगी. तो मित्रों ये तो था environmental personhood पर एक छोटा सा discussion. अगले एपिसोड में हम चर्चा करेंगे ऐसे ही किसी और topic की, तो कृपया उसे मिस न करें, और उसे मिस न करने का सबसे आसान तरीका है Genius Indian चैनल को सबस्क्राइब करना, और Genius Indian वीडियोस के ग्यान के प्रकाश को चारों और फैल आसान तरीका है अपने विचारों से मुझे अउगत कराना, और अंत में आज की इस चर्चा को समाप्त करने का सबसे सही तरीका है, आपको अपना समय निकालने के लिए आपका शुक्री आदा करना, ठैंक्स वर वाचिंग